हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं Future Retail के बारे में। आप लोगों को पता ही है Future Group का सबसे बड़ा दिग्गज कंपनी है Future Retail, और वहाँ पर उसको लेने के लिए और उसको देने के लिए यहाँ पर यार बहुत ही ज़्यादा यार भसड़ मची हुई है Amazon, रिलायंस और Future Retail के बारे में। तो यहाँ पर यार ये पूरी पूरी न्यूज़ को आज के दिन मैं कवर करने वाला हूँ इस वीडियो में। और यहाँ पर यार Delhi High Court ने यार इसके ऊपर क्या बयान दिया है Future Retail के सेलिंग या बाइंग के ऊपर, तो वो भी आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यार ये पूरा पूरा न्यूज़ है और ये पूरा पूरा आर्टिकल है वो किसके फेवर में है, Amazon के फेवर में है या रिलायंस के फेवर में है या Future Retail के फेवर में है, ठीक है। तो ये दोनों तो यार साथ ही बोल सकते हो कि यार इसको इसका फेवर करेगा, इसका फेवर करेगा तो इसको डायरेक्टली फ़ायदा ही हो जाएगा, ठीक है। ये पूरा पूरा सीन रहने वाला है आज के दिन। तो ये वीडियो अंत तक देखते रहो, आप लोग हंड्रेड टाइम से वीडियो अच्छा लगेगा। तो यार इक्कीस दिसंबर आप लोगों को पता ही है आज के दिन यार Delhi High Court का चुकादा आने वाला था और उन्होंने यार जो रिजेक्ट की है जो यार Future Retail की जो भी उन्होंने बोला था, एलिगेशन लगाया था कि यार Amazon हमें हमारी ये कंपनी को Future Retail को बेच नहीं दे रहा है और जो यार एमओयू साइन किया गया था Amazon और Future Retail के साथ, तो यार उसको अभी मान्य नहीं गिना जाएगा और वो सारी चीज़ें। तो यार वो सारी की सारी बातें हैं ना Amazon ने आ, Delhi High Court ने रिजेक्ट कर दी है। मतलब Future Retail अभी यार कोई भी कंपनी नहीं खरीदने वाली है, जैसे कि यार रिलायंस भी नहीं खरीदेगी, Amazon तो वैसे भी नहीं खरीदने वाली थी, वो बस रोक रही है और और भी लिस्ट में है बहुत सारी कंपनी उसको नहीं खरीद सकती अभी के टाइम में, ठीक है। तो यार Delhi High Court ने तो यही बोला है। और भी आप लोगों में और भी डिटेल में आप लोगों को इस वीडियो में बताता हूँ कि यार इसमें क्या क्या चीज़ें हुई है, क्या क्या बातें हुई है। तो यहाँ पर से यार देखो यार आप लोगों को पता ही है कि Amazon ने एक लेटर लिखा था SEBI को, SEBI को और CCI को। तो यार वो रेगुलेट करती है, आप लोगों को पता ही है SEBI STOCK MARKET को रेगुलेट करती है और CCI भी। तो यहाँ पर से यार इसको रेगुलेट करने के लिए ही देखो यार Future Retail डील को रेगुलेट करने के लिए उन्होंने केस फाइल किया था। और आ, Delhi High Court ने क्या बोला, Future's case against Amazon is maintainable. मतलब यार आप लोगों को यार ये पूरा पूरा केस है ना वो आगे भी चलने वाला है, ये चीज़ याद रखना। अभी यार इसके ऊपर ऐसा नहीं हुआ है कि यार रिलायंस को नहीं मिलेगा, ठीक है, ये केस आगे भी चलेगा और आने वाले समय में इसके ऊपर कोई अच्छी न्यूज़ आती है तो Future Retail में आगे आगे समय में अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिल सकता है। अभी हम बात कर लेते हैं कि यार ये जो केस चल रहा है Future Retail के बारे में, तो यार वो यहाँ पर से यार यूएस की जो दिग्गज कंपनी है, जाइंट आप लोग बोल सकते हो Amazon, तो यार ये दोनों के दोनों जो यार केसेस चल रहे हैं ना, इसके ऊपर थोड़ी बात कर लेता हूँ मैं। तो यहाँ पर सर आप लोगों को जो मेन मेरे को तो यार ये दोनों ही पैराग्राफ ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, क्योंकि यार ऐसे मैं क्यों बोल रहा हूँ, तो यार सबसे पहले पैराग्राफ में इन लोगों ने क्या बोला है, जो यार Future Retail और ई कॉमर्स जाइंट जो Amazon है उनके बीच जो हाई कोर्ट में चुका आया था, तो उसमें यार क्या बोला है, जो यार जो FRL मतलब यार Future Retail ने जो भी एलिगेशन लगाया था Amazon के ऊपर कि यार हमारा ऐसे यार पूरा पूरा एमओयू साइन करा दिया गया और वो सारी की सारी चीज़ें। तो यार वो डील को तो यार अभी अभी के टाइम की बात करें Future Retail और रिलायंस, अभी ये पूरी पूरी डील है ना इन दोनों की, तो यार उसको तो यार मना ही कर दी है कि यार अभी तो आप लोगों की डील नहीं हो सकती। और अभी की बात करें इस चुका देगी तो यार इसमें Amazon का जीत हासिल हुआ है, जीत Amazon जीत दिया है। पर अभी की बात अभी यार इन्होंने क्या बोला है, जो यार जस्टिस है, यार देखो आराम पर आप लोग देख सकते हो, जस्टिस मुक्ता गुप्ता करके एक जो जस्टिस है उन्होंने क्या बोला है, सेड that, देखो यार यहाँ पर से इन लोगों ने क्या बोला, इन्होंने क्या बोला कि यार ये FRL का जो एमओयू साइन किया गया था ना, ये पूरा पूरा साइन और सिग्नेचर आप लोगों को ये पूरी पूरी मामला मालूम है तो ये वीडियो देखना, ठीक है। तो ये एमओयू साइन किया गया था ना तभी ये इमरजेंसी थी, मतलब यार फ्यूचर जो फ्यूचर कूपन्स है उसको बेचने की इमरजेंसी थी, तो यार उसका फ़ायदा उठाया है Amazon ने, ठीक है, इसका फ़ायदा उठाया है Amazon ने। तो यार ये Amazon की बहुत ही ज़्यादा बड़ी चालाकी दी। तो यार ऐसा अभी से नहीं मान लो, आ, मान मत लेना कि यार अभी रिलायंस Future Retail और रिलायंस का अभी यार कुछ भी नहीं हो सकता, ऐसा अभी भी मत मान लेना, क्योंकि यार आने वाले समय में इसको अप्रूविंग ट्रांजेक्शन, मतलब यार आने वाले समय में देखो यार रिलायंस और Future Retail को यार अप्रूवल मिल सकता है, ऐसा यार ये जस्टिस मुकल मुक्ता गुप्ता ने बोला है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना आप लोगों को, ये पैराग्राफ जो आप लोग इन्वेस्ट करके रखे हुए हो तो आप लोग ये पैराग्राफ को बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना। आने वाले समय में जो यार Amazon ने Future Retail का फ्यूचर कूपन का फ़ायदा उठाया था ना, तो उसको थोड़ा इमरजेंसी बताकर इमरजेंसी बताकर आ, उसको ये पूरे पूरे चुका देखो रिमूव भी कर सकता है और यहाँ पर से आराम से रिलायंस बाय कर सकता है Future Retail को। और पता ही है आप लोगों को रिलायंस जो यार मुकेश अंबानी है, आप ऐसे ही बोल सकते हो कि यार पूरे देश को चलाता है। तो ये चीज़ याद रखना आप लोगों को, इसके ऊपर ध्यान देना है। और उसके साथ साथ यहाँ पर से यार और भी बहुत सारी चीज़ें जो पुरानी, देखो यार यहाँ पर से ये सारी की सारी चीज़ें ना जो पुरानी चीज़ें हैं जो आप लोगों को यार पढ़नी है, तो मैं डायरेक्ट नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ, वहाँ पर आप लोग पॉज करके पढ़ सकते हो। ये इसका सारा का सारा ओवरव्यू है, अभी तक क्या क्या चीज़ें हुई है रिलायंस और Future Retail के बारे में। और ये पूरे पूरे आर्टिकल की आप लोगों को लिंक मिल लिंक चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अभी यार इसके शेयर के ऊपर डायरेक्टली चलते हैं। तो यहाँ पर सर हम Future Retail के शेयर के ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पर सर इसमें आप लोगों को पता ही है कि यार आप लोगों ने ध्यान दिया होगा आज के सुबह की बात करें तो यार सुबह <laughs> देखो यार आप लोग देख सकते हैं सर्किट लग रही थी, सर्किट लग रही थी और उसके बाद दस बजे मतलब यार दस साढ़े दस बजे तक सर्किट लगी, टेन फोर्टी फाइव तक, और उसके बाद अचानक से धड़ाम से धीमे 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 करके यार नीचे आने लगा। तो यार ये चुका था यार Amazon के फेवर में आया है, इसीलिए ये इसमें गिरावट देखने को मिली है, वरना तो इसमें सर्किट कायम रहती, मतलब यार ये पूरे पूरे सर्किट आप लोगों को सीधे सीधे ही देखने को मिल जाती। तो यहाँ पर से यार ऐसा नहीं है कि यार Amazon जीत गया है, ये पूरी पूरी जो यार सिचुएशन को जीत गया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा मत मान लेना। आने वाले समय में यार रिलायंस और फ्यूचर का यार इमरजेंसी, मतलब यार जो पूरा पूरा सीन चल रहा था ना कि यार फ्यूचर कूपन्स को 49% स्टेक बेचा था, आ, Future Group ने 49% स्टेक बेचा था आ, फ्यूचर आ, फ्यूचर कूपन्स का, ठीक है। तो ये पूरा उस वक्त ना अग्रीमेंट किया गया था कि यार Amazon ने अग्रीमेंट किया था Future Group के मेंबर्स के साथ, चेयरमैन के साथ, कि आप रिलायंस और बहुत सारी ऐसी जो लिस्ट में कंपनी थी उनको आप Future Retail है, फ्यूचर एंटरप्राइज है, Future Lifestyle है और उसके साथ साथ फ्यूचर फैशन है और बहुत सारी ऐसी कंपनी है फ्यूचर की, तो उनको नहीं बेच सकते रिलायंस को, ठीक है। तो ये चीज़ यार पूरा पूरा मोनोपोली क्रिएट करने के लिए ये पूरा पूरा चीज़ क्रिएट कराया गया है। और आप लोगों को पता ही है, एक बार फिर से मैं बोल रहा हूँ, फ्यूचर जो यार Future Retail है आने वाले समय में रिलायंस के पास ही जाने वाला है। हम इंडिया की बात करें तो अभी भले ही ये चुका था ऐसा है, पर आने वाले समय में Future Group या Future Retail है वो रिलायंस के पास ही जाने वाला है, ऐसा मेरा मानना है। और ये मेरे को अच्छा सही लगता है, इसलिए मैंने यार इसमें इन्वेस्ट भी किया हुआ है, जो, जो कि यार मैंने बहुत कम में इन्वेस्ट किया हुआ है, पर आप लोगों को भी यार इन्वेस्ट करना है तो आप लोग मैक्सिमम डीप में आप लोग बाय कर सकते हो और उसके बाद होल्ड करना है और ऐसे पैसे इन्वेस्ट करना है Future Retail में। आप लोग ऐसे पैसे इन्वेस्ट करना जो आप लोगों को ज़ीरो भी हो जाए ना तो भी कुछ फ़र्क ना पड़े। कोई बंदा ऐसा होगा कि यार इनको सौ रुपये सौ रुपये एकदम ज़ीरो हो जाए तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और उसके साथ कोई एक, एक बंदा ऐसा भी होगा जिसको यार हज़ार रुपये भी ज़ीरो हो जाए ना तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो यार वो आप लोग कैटेगरी आप लोग चुन लेना कि कितने पैसे आप लोग लगाना चाहते हो। हाई रिस्क है पर रिवॉर्ड भी हाई है, ठीक है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, वन ईयर की बात करें ना तो ये तीन सौ तक जाता है, तीन सौ साढ़े तीन सौ तक जाता है ये शेयर। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आप लोगों को प्रॉफिट होगा, रिलायंस से बाय कर लिया तो तीन से चार गुना, तीन से चार गुना आप लोगों को मुनाफा होगा, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। तो बस यार आज के लिए इतना ही। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, ये पूरी पूरी न्यूज़ कैसी लगी मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। एक बार फिर से बोल रहा हूँ, आप लोगों को यार रेडी रहना है, कभी भी कोई भी सिचुएशन आती है Future Retail या कोई भी कोई भी सेगमेंट में, ठीक है, तो आप लोगों को रेडी रहना है और ऑलवेज न्यूज़ के साथ आप लोग चलते रहो, न्यूज़ आप लोग पढ़ते रहो तो आप लोगों को ज़्यादा अंदाज़ा आएगा कोई भी एक शेयर के बारे में, ठीक है। तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, क्योंकि यार ऐसी सारी की सारी न्यूज़ हम प्रोवाइड करते हैं। तो बस यार इसके लिए नहीं, गुड बाय ऑफ गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, बस गुड बाय।